नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सभी SSC, cgl और CHSL एस्पायरेंट से बात करना चाहता हूं जो Competition Community के माध्यम से अपने प्रिपरेशन को सफल बनाने के प्रयास में है। देखिए, जहां तक आपकी बात करें, इस वीडियो का टाइटल जैसे है brief intermission about S S C, C G L and C H S L free YouTube course. Brief intermission इसलिए क्योंकि अभी तक लगभग पचास परसेंट कोर्स जो है वो कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि हमने आपको बताया था कि हम छह दिसंबर से चालू करेंगे कोर्स को, तो छह दिसंबर से कोर्स चालू हो, हो चुका है था। और आज का डेट की अगर बात करें तो फरवरी का जो है वो एंड आने वाला है, ठीक है। और जहां तक हम बात करें आपके SSC का जो एग्जाम है वो कब होना है, तो ये अप्रैल में होना है। CHSL का एग्जाम कब होना है, तो मई में होना है। cgl का एग्जाम होना है अप्रैल में, ठीक है। जब हमने कोर्स चालू किया था तो हमारे पास ना SSC का कैलेंडर था, लेकिन उसी महीने SSC का कैलेंडर भी आया। cgl का नोटिफिकेशन तेईस दिसंबर को आया, CHSL का नोटिफिकेशन फर्स्ट ऑफ फरवरी को आया। इससे हमें पता चला कि अप्रैल में cgl का एग्जाम होना है और मई में ट्वेंटी ट्वेंटी टू में CHSL का एग्जाम होना है। तो जाहिर सी बात है अगर अप्रैल में आपका एग्जाम कंडक्ट करवाना है तो कोर्स तो कंप्लीट होना चाहिए। तो हमने ये डिसाइड किया है कि मार्च में आपका पूरा सिलेबस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। आपको बताया गया था कि चार से पांच महीने का कोर्स चलेगा, तो मार्च एंड तक आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। अप्रैल में आपके पास प्रैक्टिस सेशंस आएंगे। तो कैसे आप इस कोर्स का हंड्रेड परसेंट बेनिफिट उठा सकते हैं, क्या क्या चीजें अवेलेबल है, सारी चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। आपके जो डाउट्स हैं हमारे साथ कि सर पीडीएफ कहां मिलेगा या जो भी डाउट्स है, ठीक है, ऐप कौन सा है, सारी चीजें मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो जहां तक मैं बात करूं इस कोर्स के माध्यम से आपको क्या क्या चीजें प्रोवाइडेड है पहले से, तो देखिए यहां पर आपको हर हफ्ते जो है हमने आपको एक प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड कराया है। अपार्ट फ्रॉम the lectures, जो लेक्चर्स चल रहे हैं उन्हीं लेक्चर के माध्यम से चारों सब्जेक्ट का मिला के पांच हजार से छह हजार सवाल तो आपके लेक्चर में ही हो चुके हैं। रीजनिंग का अगर मैं बात करूं तो चौबीस लेक्चर्स आपको मिल चुका है। इंग्लिश में भी चौबीस लेक्चर्स आपको प्रोवाइड किए जा चुके हैं, अभी तक का मैं डेटा की बात कर रहा हूं, ठीक है। जीएस को जीएस में आपको उनतीस लेक्चर्स आ चुके हैं, इंग्लिश का भी आपको चौबीस लेक्चर्स आ चुके हैं। कई लोग का डाउट है सर साइंस का लेक्चर कब आएगा, तो उसको भी मैं आंसर करूंगा इसी वीडियो में, ठीक। इन्हीं वीडियोस के माध्यम से लगभग पांच से छह हजार क्वेश्चंस तो इसी में ही आपको करा दिया जा चुका है, ठीक है, सारे फैकल्टीज का कंबाइंड करके। इसके अलावा बारह वीक जा चुके हैं, तो हर एक वीक में एक प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड होता है। तो बारह मल्टीप्लाइड बाय सौ करोगे तो बारह सौ अनसॉल्व्ड क्वेश्चंस आपको प्रोवाइडेड है, पीडीएफ्स प्रोवाइडेड है। तो आप लोग का बहुत बड़ा डाउट है सर पीडीएफ्स कहां मिलेगा, इसके बारे में भी मैं डिस्कशन करूंगा।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की यदि मैं बात करूं तो दस हजार एक सौ क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किया जा चुका है, ठीक है। कहां पे? तो SSC cgl जो है, cgl का ट्वेंटी ट्वेंटी का पेपर, cgl का ट्वेंटी नाइनटीन का पेपर, CHSL का ट्वेंटी ट्वेंटी का पेपर और CHSL का ट्वेंटी नाइनटीन का पेपर। इसकी अगर हम बात करें तो छत्तीस, इक्कीस, इक्कीस और तैंतीस इतने शिफ्ट्स हो चुके थे। टोटल करोगे तो एक सौ ग्यारह शिफ्ट होगा। एक शिफ्ट में सौ क्वेश्चंस होता है तो दस हजार एक सौ क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर पेपर में ही आपको प्रोवाइडेड है। इसके अलावा भी अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, आप लोग हमसे पूछ रहे हैं कि कौन सा बुक परचेस करें, तो आप वीडियो लेक्चर्स को लीजिए और कोई भी प्रीवियस ईयर पब्लिकेशन का बुक उठा के आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर इतने क्वेश्चंस भी अगर आपसे हो गए हैं, इसके बाद आप और परचेस करना चाहते हैं, बिल्कुल परचेस करिए, ठीक है। अब मैं आता हूं आपको जो पीडीएफ, जो सबसे बड़ा आप लोग का डाउट है कि भाई पीडीएफ कहां मिले, तो पहले आपको मैं वेबसाइट दिखा देता हूं Competition Community का, कैसे आपको लॉगिन करके सारे पीडीएफ एक्सेस करने हैं, सारी चीजें मैं बता देता हूं। तो पहले मैं आपको बताऊंगा वेबसाइट पे, फिर बताऊंगा ऐप में कैसे इसको अवेलेबल करवाना है। तो देखिए ये आपका यहां पर गूगल ओपन है, यहां पर आप Competition Community लिखकर सर्च कर सकते हैं, ठीक है। Competition Community आप यहां पर लिखकर सर्च करेंगे और यहां पर जैसे ही आप सर्च करेंगे तो इस तरीके से आपको COCO दिखाई देगा। यही आपका Competition Community का वेबसाइट है, ये Competition Community का यूट्यूब चैनल है। तो पहले मैं यहां पर वेबसाइट में आ जाता हूं। वेबसाइट में आप जाएंगे तो वेबसाइट में आपको लॉग इन करना होता है। तो यहां पर देखिए ये साइन इन वाला बटन आपको दिख रहा है, इसमें आप साइन इन कर लेंगे। बहुत सिंपल है, यहां पर आपको अपना फोन नंबर टाइप करना है, तो फोन नंबर आप यहां पर एंटर कर लेंगे। ओ टी पी आने के बाद आपने यहां पर जैसे ही लॉग इन किया तो इस तरीके से लॉग इन हो गया। यहां पर कभी कभी आपसे पूछता है log out from all devices, तो अगर आपने किसी और डिवाइस में लॉग इन किया हुआ है तो वो लॉग आउट करके आप यहां पर आ सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको जाना है कोर्सेस में, CHSL के कोर्स में आप जाएंगे और ये रहा आपका SSC CGL and CHSL का कोर्स जो कि छह दिसंबर से चल रहा है। हमने बताया था आपको फोर टू फाइव मंथ्स चलेगा और ये मार्च एंड तक हमारा टारगेट है इसको कंप्लीट करने का। कैसे कंप्लीट होगा मैं बताऊंगा आपको इसके बारे में। इसमें व्यू में आपको क्लिक करना है तो ये पीडीएफ एक सौ पचपन पीडीएफ यहां पर अपलोडेड आपको मिलेंगे। सारी चीजें सिस्टमेटिक तरीके से जैसे यूट्यूब में अरेंज्ड है उसी सीक्वेंस में यहां पर भी आपको अरेंज्ड मिलेगा। जैसे कि मैंने आपको बताया बारह हफ्ते जा चुके हैं, क्योंकि अभी आज का डेट क्या है तो छब्बीस फरवरी, ठीक है, ये रिकॉर्डिंग डेट है आज का। तो यहां अगर बारह हफ्ते जा चुके हैं तो आपको यहां पर दिखाई देगा प्रैक्टिस शीट्स। प्रैक्टिस शीट में अगर आप जाएंगे तो यहां पर बारह प्रैक्टिस शीट बारह हफ्ते का आपको अपलोडेड मिलेगा और एक एक प्रैक्टिस शीट में सौ सौ सवाल है। मतलब अगर आप यहां पर एक प्रैक्टिस शीट देखते हैं तो एक प्रैक्टिस शीट ये जो आपका है पहला, यहां से इस वाले बारह नंबर के प्रैक्टिस शीट को आप देखेंगे तो यहां पर सौ क्वेश्चंस, रीजनिंग का क्वेश्चन, ठीक है, जैसे आपके एग्जाम में आता है सेम सीक्वेंस में। इसके बाद रीजनिंग के बाद जीएस का क्वेश्चन देखिए, हिस्ट्री का चैप्टर चल रहा है तो हिस्ट्री के लिए अभी यहां पर आपका पच्चीस क्वेश्चन जो इस हफ्ते आपको पढ़ाया गया इक्कीस फरवरी से पच्चीस फरवरी यहां पर अरेंज मिलेंगे। maths में जो टॉपिक पढ़ाया गया, आपको algebra और पाइप एंड सिस्टम पढ़ाया गया तो पाइप एंड सिस्टम के क्वेश्चन और यहाँ पर algebra के क्वेश्चन यहाँ पर अरेंज मिलेंगे। इंग्लिश में आप देख रहे हैं, इंग्लिश में आपको क्या पढ़ाया गया इस बार, एडजेक्टिव पढ़ाया गया, तो एडजेक्टिव के क्वेश्चन यहाँ पे पच्चीस पच्चीस, ऐसे सौ सौ करके बारह जो हफ्ते गुजर चुके हैं, बारह प्रैक्टिस शीट्स आपको प्रोवाइड होती है। सैटरडे को प्रोवाइड होता है प्रैक्टिस शीट, वेडनेसडे को आपको इसका आंसर की प्रोवाइड हो जाता है, ठीक है। और साथ में आप देखेंगे वीकली शेड्यूल, वीकली शेड्यूल की मैं बात करूं तो यहां पर अब थर्टींथ वीक यानी कि आने वाले हफ्ते में जो क्लासेस होनी है, ये तेरह तेरहवें हफ्ते का यानी कि नेक्स्ट वीक का शेड्यूल यहां पे प्रोवाइडेड है। इस शेड्यूल के बारे में भी मैं आपको डिटेल में डिस्कस करूंगा। आप देख सकते हैं अभी तक आपके दो शिफ्ट में एग्जाम मतलब कि क्लासेस हो रहे थे, एक बारह बजे वाला शिफ्ट और एक पांच बजे वाला शिफ्ट। अब यहां पर एक नया शिफ्ट आपको देखने को मिलेगा, यानी अब एक मार्च से आपके तीन लेक्चर्स होंगे डेली बेसिस पे, मंडे टू फ्राइडे, ठीक। चलिए, ये तो कुछ बातें हो गई पीडीएफ की। अब मैं आपको ऐप में भी बता देता हूं कि ऐप में किस तरीके से आपको यहां पर पीडीएफ एक्सेस करना है। तो ऐप की यदि मैं बात करूं तो ऐप में आपको प्ले स्टोर में जाना है। यहां पर आप प्ले स्टोर में जाएंगे और प्ले स्टोर में जाके आपको ओपन करना है, सर्च करना है competition community, competition community app. तो यहां से आपको Competition Community का ऐप ये ब्लू कलर का दिखाई देगा, इसको आपको इंस्टॉल करना होगा। इसके बाद आपको आपके ऐप इंस्टॉल होने के बाद इस ऐप को ओपन करना होगा। जो स्टेप मैंने आपको वहां बताया था वही स्टेप को आपको यहां भी फॉलो करना होगा। जो नंबर यहां पे दिया है, पहले आप इस नंबर को लॉगिन करेंगे अपने नंबर के साथ यहां पर और रिक्वेस्ट ओ टी पी करेंगे। रिक्वेस्ट ओ टी पी करते साथ आपके फोन पर एक ओ टी पी जनरेट हो जाएगा, ठीक है। यदि आपने पहले से कहीं पर लॉगिन करके रखा हुआ है तो वो लॉगिन जो है फिर से आपसे log out from all devices पूछता है। तो मैंने यहाँ पर ओ टी पी डाला और देखिए log out from other devices पूछ रहा है, लॉग आउट कर लेंगे। अब यहां से आपको सारे जितने भी आपके कोर्स हैं सारे पीडीएफ्स मिल जाएंगे। कोर्सेस में गए, CHSL में गए और ये आपका कोर्स है CHSL वाला, इसको आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर नीचे राइट साइड नीचे व्यू कोर्स वाला बटन है, तो एक सौ पचपन के एक सौ पचपन पीडीएफ्स एक साथ आपको यहाँ पर दिखाई दे देंगे। तो इसमें क्लिक करिए, आपको जो शेड्यूल चाहिए, जैसे शेड्यूल चाहिए अगले हफ्ते का तो शेड्यूल को क्लिक करेंगे। वीकली शेड्यूल अरेंज्ड है। शेड्यूल नंबर तेरह यदि आप देखेंगे तो यहां पर आप देख पा रहे हैं अगले हफ्ते का शेड्यूल आपको मिल चुका है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एक शेड्यूल में चेंज है, दो शिफ्ट की जगह तीन शिफ्ट यहां पर आने वाले हैं, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा इसी वीडियो में। प्रैक्टिस शीट की यदि मैं बात करूं तो प्रैक्टिस शीट भी आप यहां पर देख सकते हैं। बारह हफ्ते गुजर चुके हैं तो आपको यहां पर बारह प्रैक्टिस शीट दिखाई देंगे। आंसर की अभी इसलिए नहीं मिला है क्योंकि इसका आंसर की आपको वेडनेसडे को प्रोवाइड होता है, आने वाले वेडनेसडे को। तो सारे हंड्रेड क्वेश्चंस यहां पर भी आपको दिखाई देंगे प्रैक्टिस शीट नंबर ट्वेल्व में।
ठीक है, क्लियर है? ये सारे हंड्रेड क्वेश्चंस यहाँ पे आ गए प्रैक्टिस शीट नंबर ट्वेल्व के। इसको सॉल्व करिए बढ़िया से। इक्कीस फरवरी से पच्चीस फरवरी के जितने भी टॉपिक्स में आपके जो रिलेटेड क्वेश्चंस है सारे इसमें अरेंज्ड है। ठीक है, तो अब आपने ऐप में भी देख लिया। अब मैं आता हूं यहां से यूट्यूब चैनल में। यूट्यूब चैनल की मैं बात करूं तो यूट्यूब चैनल में आप देख पाएंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया शुरुआती तौर पे कि कितने लेक्चर्स आपको प्रोवाइडेड है। तो आप यूट्यूब में जा सकते हैं और यूट्यूब में आप देखेंगे कि हमारे पास Competition Community, आप यहां पर लिखेंगे Competition Community के यूट्यूब चैनल को आप ओपन करेंगे। ये है हमारे Competition Community का यूट्यूब चैनल। इस यूट्यूब चैनल में आप यहां पर प्लेलिस्ट में जाएंगे तो प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस आपको अरेंज मिलेंगे। मैंने आपको बताया कि चौबीस लेक्चर्स आपके रीजनिंग के हो चुके हैं, तो आप इसके प्लेलिस्ट में बस ओपन करिए और प्लेलिस्ट ओपन करते साथ ये प्लेलिस्ट है, यहां पर आपको पच्चीस लेक्चर्स मिलेंगे। ये पच्चीस लेक्चर्स आपको यहां पर दिखाई देंगे। ठीक है, क्योंकि एक लेक्चर जो है आपको यहां पर एग्जाम पैटर्न भी बताता है। ठीक, तो अगर आप केवल फॉर्म फिल करके रखे SSC cgl का आपको या CHSL का आपको कुछ भी नहीं पता, एग्जाम पैटर्न तक आपको एक्सप्लेन कराया गया है। जैसे कि maths की बात करें, maths में यदि हम देखें तो ये आपका एग्जाम पैटर्न से लेकर यहाँ छत्तीस तक अरेंज है, मतलब कि यहाँ पैंतीस लेक्चर्स आपको प्रोवाइडेड है। ठीक है, तो सारे आप यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं। ये maths की बात हो गई। इसी प्रकार से आप देखेंगे यहाँ पर आपका ये है जीएस का लेक्चर, और जीएस में भी आपको सारे लेक्चर्स प्रोवाइडेड है। जैसे कि मैंने बताया उनतीस लेक्चर्स है, इसमें भी अरेंज मिलेंगे। इसमें भी आपको चौबीस लेक्चर्स इंग्लिश के भी यहाँ पर अरेंज्ड मिल जाएंगे। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई? चलिए, ये तो बात हो गई यूट्यूब चैनल की। ठीक, इसके बाद आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे साथ टेलीग्राम चैनल और टेलीग्राम ग्रुप में, क्योंकि टेलीग्राम ग्रुप में हम सारे फैकल्टीज उसमें अवेलेबल है। आप जो भी डाउट वहां पे पूछेंगे हम उसमें आपको आंसर करते हैं विद इन जितने जल्दी हो सके। अगर हम लोग रिकॉर्डिंग में है या किसी चीज से व्यस्त है तो हो सकता है थोड़ा टाइम लगेगा, but Monday to Saturday morning दस बजे से शाम के सात बजे तक आप कभी भी इसमें हमसे कोई भी डाउट पूछिए, हम आपको तुरंत उसका आंसर देंगे। तो मैं आपको हमारे टेलीग्राम चैनल भी बता देता हूं। तो ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप डिस्कशन ग्रुप है, जिसमें देखिए बच्चे ने अभी सर इसका आंसर क्या होगा पूछा है, तुरंत धीरज सर ने यहां से रिप्लाई कर दिया है कि आंसर क्या है। ठीक है, यहां पर जो भी आपका प्रॉब्लम है सारी चीजें हम यहां पर डिस्कशन करते हैं। इसके बाद आप देखेंगे हमारा जो Competition Community का चैनल है, ठीक है, SSC CGL CHSL का, इसमें भी सारे नोटिफिकेशन, जैसे कि आपने देखा अभी यहां पर मैंने डाला है कि बारहवें नंबर का प्रैक्टिस शीट अपलोड हो गया है। तो कुछ भी अपलोड होता है यूट्यूब में, चाहे यहां पर हमारे आ, कुछ प्रैक्टिस शीट वगैरह अपलोड हो गया तो मैं यहां पर अपडेट कर देता हूं, तो आपको भी पता चल गया जाता है कि अब आपको यहां पर आपके वेबसाइट में या फिर जाकर उसको चेक करना है, तुरंत उसको सॉल्व करना है। ठीक है, तो ये हो गई भाई सारी बातें।
जहां तक आपको बात करना है कि मैंने आपको ये भी बताया कि प्रैक्टिस शीट के साथ साथ हमने आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी बताया है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कहां पर है ये एक बार हम देख लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहां पर ये जो प्रीवियस ईयर है इसके फाइल्स में आप जाइए, इसके फाइल्स में आपको सारी चीजें प्रोवाइड हो जाएगी। फाइल्स में आप जाएंगे, देखिए फाइल्स में आपको दिख रहा है SSC CGL CHSL के प्रीवियस ईयर के मैंने पीडीएफ शेयर कर रखे हैं। तो यहां पर आप सारे पीडीएफ यानी ग्यारह हजार एक सौ क्वेश्चंस तो इसी प्रीवियस ईयर में है। उसके बाद भी अगर आप कोई क्वेश्चन यानी कि कुछ बुक खरीदना चाहते हैं, बिल्कुल खरीदिए आप प्रीवियस ईयर का, बट आप यूट्यूब वीडियो सारे देखिए, कहीं से भी आप क्वेश्चन लगाइए, जो भी डाउट आ रहा है हमसे इस ग्रुप में पूछिए, हम आपसे रिप्लाई करेंगे। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कि आगे हम कैसे प्रोसीड करने वाले हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमारे पास जो डेटा था वो डेटा के हिसाब से हमने लगभग ये अंदाजा लगाया था कि अप्रैल मई में आपका एग्जाम तो होना तय है, उस हिसाब से हम चल रहे थे। लेकिन अब क्योंकि ये कंफर्म हो गया है कि अप्रैल में SSC CGL का एग्जाम होना है, तो मार्च में अनिवार्य है कि आपका सिलेबस कंप्लीट कराया जाए। तो इसी के तहत थोड़ा सा चेंज है। और आप लोग पूछ भी रहे थे कि कब साइंस का लेक्चर आएगा, तो मैं बता दूं आपको बारह बजे से दो बजे के बीच में जो है एक लेक्चर आपका अपलोड हो रहा था, पांच से सात बजे के बीच में आपका दूसरा लेक्चर अपलोड हो रहा था। मतलब हमारी कोशिश रहती है कि बारह बजे ही अपलोड हो जाए, पांच बजे ही अपलोड हो जाए, इन दो घंटे के बीच में वो लेक्चर आपका पढ़ने का समय है, इसलिए इस तरीके से इस टाइमिंग को डिसाइड किया गया। इन दोनों के बीच में ढाई बजे से साढ़े चार बजे तक, ठीक है, मतलब ढाई बजे ही हम अपलोड कर देंगे। यहां से एक नया शिफ्ट यहां से चालू होगा। तो ये वाला जो इवनिंग वाला शिफ्ट है ये परमानेंटली अब इंग्लिश का हो जाएगा। यहां पर आपका maths और रीजनिंग का लेक्चर चलता रहेगा, ठीक है। और ये वाला जो शिफ्ट है इसमें जीएस और साइंस आ जाएंगे, ठीक है। और अगर कुछ भी ऊपर नीचे रहा तो वहां पे एडजस्टमेंट करा जाएगा। लेकिन इस शिफ्ट में आठ मार्च को पहला लेक्चर आपका साइंस का भी आ जाएगा, ये भी मैं यहां पर आपको बता दूं। एक मार्च से एक मार्च से आपका जो है शेड्यूल चेंज हो रहा है, first March twenty twenty two, और मार्च एंड तक आपका पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो आशा करता हूं ये ब्रीफ इंटरमिशन जरूरी भी था कि आपसे एक बार इंटरेक्शन किया जाए, सारी चीजें आपको समझाया जाए। और जैसा हमने सिक्स्थ दिसंबर को ही आपको बताया था कि हम मेहनत करने को तैयार है, क्या आप भी हमारे साथ मेहनत करने को तैयार हैं? अगर आप तैयार हैं तो अभी हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़िए, जितने भी रिसोर्सेस मैंने बताया, टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम ग्रुप, सारी चीजें जुड़िए। रिसेंटली हमने आपके साथ क्विज भी कराया था, तो जैसे ही यहां पर हमारे जो टेलीग्राम डिस्कशन ग्रुप है उसमें ज्यादा लोग और बढ़ जाएंगे तो हम रेगुलर बेसिस पे ऐसे क्विजेस कराएंगे, ठीक है। और क्योंकि कई लोग बिगिनर्स भी हैं, मैं जानता हूं आप लोगों ने फॉर्म फिल किया लेकिन आपको नहीं पता कि फॉर्म फिल करने के बाद क्या करना है, तो सारी चीजें यहां पर मैंने आपको एक्सप्लेन कराई है कि कैसे आप प्रिपरेशन करिए। सबसे पहले तो यूट्यूब वीडियो वीडियोस जितने भी है उसको आप कंप्लीट करिए, फिर मैक्सिमम क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के लगाइए, तब जाके एक बढ़िया प्रिपरेशन आपका हो पाएगा।
इन्हीं कुछ बातों के साथ अब मैं इस वीडियो को रोकता हूं। कंटिन्यू करिए अपने प्रिपरेशन को और ब्रीफ इंटरमिशन को यहां पे समाप्त करते हैं। सेकेंड पार्ट अभी बचा है और उसको और अच्छे से आप करिए, क्योंकि एग्जाम के लिए अभी एक महीना और बचा हुआ है और जोरदार आप तैयारी कर सकते हैं यहां से, क्योंकि मैंने ऐसे भी बच्चे को देखा है जो मतलब कि थ्री थ्री वीक्स में, टू थ्री वीक्स में क्लियर कर सकते हैं और क्लियर किया है उन्होंने पूरे के पूरे पढ़ाई करके उस पूरे एग्जाम को क्रैक किया है। तो यहां पर अभी अगर एक महीना बचा है तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। चलिए ऑल the best और अपने प्रिपरेशन को कंटिन्यू करिए, हम आपके साथ जुड़े रहेंगे। मार्च एंड तक हम आपके सिलेबस को कंप्लीट कराएंगे। अप्रैल से आपका जो है प्रैक्टिस सेशन चालू होगा। Thank you so much. इस वीडियो में इतना ही।